Hey friends, welcome to my channel. I hope you are doing good. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ये बहुत ही खूबसूरत सा ये साइड टेबल। तो मैं इसको वेस्ट जो सामान होता है उससे मैं क्रिएट की हुई हूँ। ये जो बेस ऊपर का देख रहे हैं ये एमडीएफ है और नीचे का उसका जो लेग्स है वो जो टिश्यू रोल आता है उससे मैं बनाई हूँ। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले टेबल का जो ऊपर वाला हिस्सा के लिए एक एमडीएफ का बेस ली हुई हूँ। आप चाहे तो इसके बदले मोटा जो कार्डबोर्ड रहता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ बेस कोट के लिए Acrylic colour ली हुई हूँ वाइट कलर में। आप चाहे तो Gesso का भी अप्लाई कर सकते हैं। आप कुछ भी अगर क्राफ्ट करते हैं तो बेस कोट ज़रूरी होता है, इसलिए आप बेस कोट ज़रूर से लगाइए। उसके बाद मैं यहाँ पे ली हूँ टिश्यू रोल जो होता है उसमें से चार पीस ली हुई हूँ। दो मतलब दो दो को मैं आपस में स्टिक करके दो लेग बना लूँगी। तो दोनों को स्टिक करने के लिए मैं यहाँ पे फेविबॉन्ड का इस्तेमाल की हुई हूँ। आप कोई भी एडहेसिव ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं, जो थोड़ा सा मतलब ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वाला ग्लू होता है वो यूज़ कर सकते हैं आप। फिर ये अच्छे से सूख जाने के बाद उसका जो जॉइंट वाला हिस्सा है मैं उसको मास्किंग टेप के हेल्प से अच्छे से कवर कर लूँगी, ताकि वो उसका जो जॉइंट वाला हिस्सा है वो ना दिखे। फिर उसको भी प्राइम कोट के लिए मैं यहाँ पे Acrylic colour का इस्तेमाल की हुई हूँ। मैं पहले ही बताई हूँ, आप इसके बदले Gesso का भी अप्लाई कर सकते हैं। अभी दोनों हमारा तैयार हो चुका है, लेग और उसका ऊपर वाला बेस। अभी मैं यहाँ पर एमडीएफ का बोर्ड ले रही हूँ, उसके ऊपर हम अभी डिकोपैज करेंगे। ये डिकोपैज पेपर जो है मैं इट्सी बिट्सी से लेके आई थी, बहुत ही सुंदर सा प्रिंट है। तो इसको हम स्टिक करने के लिए डिको मैजिक ग्लू हो को यूज़ करेंगे। ये स्पेशली डिकोपैज के लिए ही इस्तेमाल करते हैं। तो पहले मैं इसको जो टिश्यू पेपर है उसको राउंड शेप में मार्किंग कर लूँगी बोर्ड के अकॉर्डिंग। उसके बाद मैं इसको कट कर लूँगी। अभी इसमें जो डिकोपैज पेपर में तीन लेयर रहते हैं, जो नीचे का दो लेयर होता है उसको हटा देना है और जो ऊपर का लेयर है उसको हमको यूज़ करना है। तो मैं यहाँ पे डिकोपैज का जो ग्लू है डिको मैजिक उसको मैं धीरे धीरे अप्लाई करूँगी। एक ही साइड से हल्का हल्का मतलब लगाऊँगी और हल्का हल्का ये चिपकाते जाऊँगी मैं इसको पेपर को। तो आप इसको ऐसे ही धीरे धीरे स्टिक करिए, नहीं तो ये फटने का चांसेस। जब डिकोपैज के ऊपर काम करते हैं तो आपको ध्यान देना है कि जो ड्राई वाला ब्रश होता है वो ऊपर साइड से आपको उसमें से फैलाते जाना है। इसमें गीला वाला ब्रश का यूज नहीं करना है, नहीं तो ये फटने का चांस है ये डिकोपैज पेपर, क्योंकि ये काफ़ी पतला रहता है ये लेयर। आपको एकदम हल्के हाथ से वो ब्रश में से फैलाते जाना है। देखिए जहाँ जहाँ पे रिंकल्स आया है एकदम हल्के हाथ से, ज़्यादा दबाना नहीं है, नहीं तो ये ख़राब हो सकता है।
उसके बाद आप इसको कम्प्लीटली ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए एक दिन। उसके बाद आप इसके ऊपर जो डिको मैजिक ग्लू है एक लेयर अप्लाई कर दीजिए अच्छे से, ताकि ये वाटरप्रूफ हो जाए। ये जो डिकोपैज का जो ग्लू है मैं इट्सी बिट्सी से लेके आई थी, आप इसके बदले मॉड पॉज का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे इसका नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। अभी हमारा ये बेस भी सूख चुका है, तो इसका जो चारों तरफ से मैं मास्किंग टेप के हेल्प से अच्छे से कवर कर लूँगी। इसके ऊपर हम अभी Resin आर्ट करेंगे, क्योंकि इसका जो बॉर्डर है वो एकदम प्लेन था। अगर हम Resin करते तो बाहर निकलने का ये चांसेस था, इसलिए मैं मास्किंग टेप के हेल्प से इसको कवर कर लूँगी। Resin आर्ट का जो रेशियो है वो टू इज टू वन है। इसमें दो लिक्विड फॉर्म में आता है, एक क्लियर वाला है और एक हार्डनर है। हार्डनर अगर वन कप लेंगे तो क्लियर वाला जो हिस्सा है उसको टू कप लेना है। तो दोनों को अच्छे से हम मिला लेंगे। मैं यहाँ पे जो पेपर कप के हेल्प से मैं इसको मेजर करके डाल रही हूँ। आप चाहे तो मेजरिंग जो कप आता है उसके हेल्प से भी आप इसको मिला सकते हैं। तो ये मैं यहाँ पे आइसक्रीम जो स्टिक होता है उसको अच्छे से एक से दो मिनट अच्छे से उसको मिला लूँगी, ताकि इसमें जितने सारे बबल है वो अच्छे से मिल जाए। उसके बाद मैं यहाँ पे जो एम डी का बेस था उसके ऊपर धीरे-धीरे करके डालूँगी और उसको एकदम हल्की हाथ से, मतलब देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, फैलाते जाऊँगी हाथ के हेल्प से, ऊपर नीचे, जैसे चारों तरफ से ये एकदम बराबर हिस्से में फैल जाए। उसके बाद इसमें जितने सारे बबल्स है वो आइसक्रीम का जो स्टिक होता है उसके हेल्प से मैं उसको अच्छे से इस, इसको मिला लूँगी। ये Resin डालने के बाद आप इसको कम्प्लीटली 24 आवर के लिए सूखने के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद उसका जो लेग है उसको हम मतलब बेस कोट लगा के रखे थे, अभी इसमें हम कलर अप्लाई करेंगे। उसके लिए मैं यहाँ पे पिंक और वाइट को मिला के एक लाइट सा शेड तैयार कर लूँगी और उसको मैं अप्लाई कर लूँगी अच्छे से। कलर एकदम ऑप्शनल है, आप आपके अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मिक्स एंड मैच करके यूज़ की हूँ, आपको जैसा पसंद है आप वो कलर अप्लाई कर सकते हैं। इसको अभी हम साइड में हटा लेंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। तो अभी हमारा जो Resin का जो एम डी बेस था वो अभी सूख चुका है। एक दिन अच्छे से सूख जाने के बाद इसके चारों तरफ जो मैं लगाई थी मास्किंग टेप उसको अभी हम अच्छे से हटा लेंगे धीरे-धीरे।
आपको एकदम धीरे धीरे से हटाना है, नहीं तो अगर वो कहीं पे स्टिक हो गया होगा मास्किंग टेप Resin में तो वो निकलने का चांसेस है, तो उसको आपको ध्यान देना है। मास्किंग टेप हटा देने के बाद ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो इसके जो चारों तरफ थोड़ा सा शार्प एज आ गया था, तो इसको हम अभी प्लेन करने के लिए जो पॉलिश पेपर होता है उसका यूज़ करूँगी मैं। ये पॉलिश पेपर कोई भी हार्डवेयर शॉप में आपको एकदम आसानी से मिल जाएगा। तो उसको धीरे धीरे एकदम अच्छे से रब करना है, जैसे कि जो शार्प एज है वो प्लेन हो जाए। अच्छे से इसको घिसने के बाद इसको एक क्लॉथ के हेल्प से आप इसको क्लीन कर लीजिए। कितना सुंदर दिख रहा है, आप खुद देख सकते हैं। अभी हमारा जो लेग बना के रखे थे हम उसको वाटरप्रूफ बनाने के लिए डेकोर Varnish जो होता है उसका इस्तेमाल करेंगे उसको वाटरप्रूफ बनाने के लिए। ये भी मैं इट्सी बिट्सी से लेके आई थी। ये बहुत ही अच्छा सा एक Varnish है, ये अच्छे से वाटरप्रूफ कर देता है कोई भी सामान को। अभी एमडीएफ का बेस का जो पीछे वाला हिस्सा है उसको भी हम वाटरप्रूफ बनाने के लिए यही सेम Varnish का हम अप्लाई कर लेंगे अच्छे से। तो अभी दोनों हमारा रेडी हो चुका है, लेग और ऊपर वाला बेस। अभी दोनों को स्टिक करने के लिए मैं यहाँ पे फेविकॉल का यूज़ कर रही हूँ। इसके बदले आप फेविबॉन्ड भी यूज़ कर सकते हैं। ग्लू लगाने के बाद आप इसको कम्प्लीटली ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। तो अभी देखिए मैं कैसे लेग लगा रही हूँ। यहाँ पे मैं दो लेग बना के रखी थी। जो मेजरमेंट है, मतलब कौन सा लोकेशन है, आप पहले से मेजरमेंट कर लीजिए, उसके बाद वो दोनों को स्टिक कर लीजिए। तो आपको कैसा लगा ये वाला वीडियो मुझे ज़रूर से comment section में बताइए। अगर आप मेरे channel पे नए हैं तो फिर मेरे channel को ज़रूर से subscribe कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर से दबा दीजिए ताकि मेरे वीडियो का सारा नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। आप देख लीजिए कितना सुंदर दिख रहा है हमारा वेस्ट मटेरियल से बना हुआ ये सुंदर सा स्टूल या side table. Okay, next video में मिलते हैं। Bye bye, take care.